दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को power finance corporation, REC limited and MSTC के साथ में टोटल आठ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है WPIL limited. इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 3325 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है ट्वेंटी रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है इलेवेंथ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है MSTC limited. MSTC का जो स्टॉक प्राइस है वो फोर हंड्रेड एंड फोर्टी फोर रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फाइव पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है फिफ्टींथ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है तनेजा एरोस्पेस लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 233 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 1.50 रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है थर्टींथ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ऑलसेक टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 633 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है थर्टी रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है टेंथ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है सूरत वाला बिजनेस ग्रुप लिमिटेड। सूरत वाला बिजनेस ग्रुप का जो स्टॉक प्राइस है वो फोर हंड्रेड रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है सेवेंथ ऑफ नवंबर को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो stock split एंड साथ ही साथ में क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। अब अगर company one is to ten या फिर वन इस टू फाइव के रेशियो से stock split अनाउंस करती है और साथ ही साथ में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे एक अच्छी खासी ग्रोथ भी रिपोर्ट करती है तो डेफिनेटली हमें स्टॉक में एक शानदार रैली देखने को मिल सकती है। तो जरूर से इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है डीपी वायर्स लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 633 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू सेवन के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी के सात स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ Bonus मिलेगा, मतलब टोटल में जो आपके सेवन स्टॉक्स हैं वो एट स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने भी स्टॉक्स हो आपको हर सात स्टॉक्स के ऊपर में एक स्टॉक एज अ Bonus दिया जाएगा एंड इस stock bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो एट्थ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है PFC यानी कि पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 250 रुपीस के आसपास में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करके रखी है एट्थ ऑफ नवंबर को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। काफी हाई चांसेस है कि कंपनी के जो क्वार्टर टू रिजल्ट्स हैं वो क्वार्टर वन के कंपेरेटिवली काफी ज्यादा अच्छे आए और अगर ऐसा होता है तो डेफिनेटली पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन के स्टॉक के अंदर में हमें काफी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है।
तो जरूर से PFC लिमिटेड के स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा एंड खासकर एट्थ ऑफ नवंबर को इस स्टॉक पे नजर बना के रखिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Rec Ltd. REC Ltd का जो स्टॉक प्राइस है वो थ्री हंड्रेड एंड टू रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड जस्ट अभी कुछ घंटों पहले जो है द हिंदू बिजनेस लाइन की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल के आई है। द हिंदू बिजनेस लाइन के जो एनालिस्ट हैं उन्होंने यहाँ पे Rec Ltd के ऊपर में बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है वो थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीस का दिया है। मतलब थ्री हंड्रेड एंड टू रुपीस से लेकर के ऑलमोस्ट थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीस तक की एक जो रैली है वो the Hindu business line expect करके चल रहा है। तो जरूर से आपको Rec Ltd के स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लेना चाहिए। देखा जाए तो एक डिसेंट टारगेट यहां से आपको मिल जाएगा। बाकी इसके अलावा आपको जिस भी स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उन स्टॉक्स को उनकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। एंड इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही आठ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.